भारतीय सनातन संस्कृति पर कुठाराघात सदियों से चला आ रहा है। यह कुचक्र बर्बर मुस्लिम आक्रमण और मुगल शासन से लेकर अंग्रेजी शासन के समय मैकाले मिनट्स और उससे उपजी शिक्षा नीति से चरमोत्कर्ष पर पहुंचा। स्वतंत्रता के बाद जहां तत्कालीन केंद्र सरकार के इशारे पर इतिहास और सनातन संस्कृति को तोड़ मरोड़ कर लिखा गया, वहीं रही सही कसर वामपंथियों द्वारा इंदिरा सरकार में शिक्षा और संस्कृति के केंद्रों में वामपंथी इतिहासकारों और तथाकथित विद्वानों की घुसपैठ से पूरा हो गया। इन तथाकथित बुद्धिजीवियों या अर्बन नक्सलियों ने मार्क्सवादी संस्कृति को भारतीय सनातन संस्कृति पर थोपने के लिए न सिर्फ शिक्षण संस्थानों अपितु मीडिया, फिल्मों, फिल्म कलाकारों और अब न्यायपालिका तक अपनी घुसपैठ बना ली। वामपंथी बुद्धिजीवियों ने अपनी आयातित विचारधारा को थोपने और एक संप्रदाय विशेष का तुष्टिकरण करने हेतु न सिर्फ कांग्रेस और तथाकथित सेकुलर क्षेत्रीय दलों का सहारा लिया, अपितु पाठ्यक्रम एवं पाठ्य सामग्री, फिल्मों, विज्ञापन और मीडिया के सहारे सनातन संस्कृति पर सतत हमला जारी रखा और काफी हद तक सफल हुए। भारतीय संस्कृति पर वामपंथी इकोसिस्टम इतना हमलावर हो गया है कि न सिर्फ तीज त्योहार बल्कि व्यक्ति विशेष के पहनावे, पूजा पद्धति, संस्कारों और घर के अंदर तक आ पहुंचा है। भारतीय संस्कृति एवं हिंदुत्व को छिन्न भिन्न करने की साजिश को समझने के लिए वामपंथी इकोसिस्टम को समझना आवश्यक है। स्वतंत्रता पूर्व मुस्लिम लीग द्वारा भारतीय संस्कृति एवं हिंदू धर्म पर जो कुठाराघात किया गया, वही आवरण वामपंथियों एवं अर्बन नक्सलियों ने आज़ादी के बाद ओढ़ लिया। पहले उन्होंने कांग्रेस और उनकी सरकारों पर दबाव बनाया और बाद में कांग्रेस के साथ मिलकर राष्ट्रवादी सरकारों का विरोध और सांप्रदायिकता के नाम पर सनातन संस्कृति के खिलाफ खुलकर विरोध करने लगे। 2014 के बाद वामपंथियों का चेहरा पूरी तरह से बेनकाब हो गया। उनके इस इकोसिस्टम में न सिर्फ अर्बन नक्सली ही बेनकाब हुए, बल्कि कांग्रेस, तथाकथित सेकुलर दल, वकील, पत्रकार, फिल्मी कलाकार और विदेशी ताकतें भी बेनकाब हुई।
सकारात्मक आलोचना लोकतंत्र का एक मौलिक तत्व है, किंतु आलोचना जब विरोध प्रतिरोध की संस्कृति बन जाए तो वह लोकतंत्र के लिए घातक है। 2014 और 2019 के चुनाव में भाजपा की जीत और वामपंथियों का पूरी तरह सफाया हो जाने के बाद मार्क्सवादी अर्बन नक्सलियों ने कांग्रेस के कंधे पर सवार होकर हिंदुत्व और सनातन संस्कृति पर चौतरफा एवं निर्णायक युद्ध छेड़ दिया है। उनका मूल उद्देश्य हिंदू धर्म, रीति रिवाज, परंपरा और त्योहारों पर आघात करना, उन्हें रूढ़िवादी, दकियानुसी एवं पिछड़ा बताना और इस प्रकार हिंदू धर्म को सामाजिक, सांस्कृतिक और जातीय आधार पर बांटना है। सेकुलरिज्म के नाम पर हमारे त्यौहार जैसे करवा चौथ को नारी उत्पीड़न कहना, दशहरा एवं गणेश चतुर्थी पर मूर्ति स्थापना को फिजूल खर्ची, नवरात्र पर आयोजित होने वाला गरबा एवं अन्य आयोजनों को महिलाओं से छेड़छाड़ का माध्यम बताना, होली को महिलाओं से छेड़छाड़ एवं पानी की बर्बादी एवं दीपावली को प्रदूषण से जोड़ना। पिछले कुछ वर्षों से अर्बन नक्सलियों और छद्म सेकुलर वकीलों ने न्यायपालिका के माध्यम से दीपावली को ध्वनि प्रदूषण का माध्यम बताकर पटाखों पर रोक लगवाने में सफल हुए हैं और इसे फिजूल खर्ची बता रहे हैं। इतना ही नहीं, इन्होंने हमारी परंपरा जैसे चोटी सीखा रखना, धार्मिक ढोंग, यज्ञोपवीत पहनने को धार्मिक कट्टरवाद, तिलक लगाने को दकियानूसी एवं कट्टरवाद, कर्ण यानी कान छेदने को असभ्य, क्रूरता, पितृपक्ष तर्पण को ढोंग, तीर्थ यात्रा को पैसा कमाने का मनुवादी ढोंग कहते हैं। वामपंथियों के अनुसार जल्लीकट्टू एक पशु उत्पीड़न है, गौरक्षा मांसाहार के अधिकार का हनन है। संस्कृत गुरुकुल धार्मिक कट्टरवाद सिखाते थे, व्रत उपवास दकियानूसी है। इस बात में कोई अतिशयोक्ति नहीं कि सांस्कृतिक मार्क्सवाद और इसके पैरोकार राजनीतिक दल भारतीय राजनीति से ओझिल हो चुके हैं, किंतु अर्बन नक्सलियों के रूप में अभी उनकी उपस्थिति है। कांग्रेस द्वारा सॉफ्ट हिंदुत्व का आवरण ओढ़ने के बावजूद मार्क्सवादी उन्हें अपनी राजनीतिक बैसाखी बनाने में कोई गुरेज नहीं कर रहे हैं। यह सुविधा की राजनीति भारतीय लोकतंत्र, सनातन संस्कृति और सामाजिक ताने बाने के लिए घातक है, जिससे न सिर्फ सरकार बल्कि समाज के प्रबुद्ध वर्ग और मीडिया के माध्यम से जनचेतना जगाकर सामाजिक और सांस्कृतिक एकता बनाए रखने का प्रयास करना होगा।